Hello everyone, Study Today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में class 9 English के 16 vvi objective question को डिस्कस करेंगे, जो कि आने वाले वीकली टेस्ट के लिए अति महत्वपूर्ण रहेगा। वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है, Who has written the story The Snake and the Mirror? The Snake and the Mirror के लेखक कौन है? ऑप्शन गिवन है, इसका राइट आंसर ऑप्शन 4 होगा, वैकम मुहम्मद बशीर इसका राइट आंसर होगा। The Snake and the Mirror के स्टोरी में एक डॉक्टर जो कुंवारा था, एक सांप और एक आईने की कहानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, What kind of women the doctor with to marry, यानी कि डॉक्टर किस तरह की महिला से शादी करेगा। तो ऑप्शन गिवन है थिन वोमेन, फैट वोमेन या फिर एंग्री वोमेन या टॉल वोमेन। इसका राइट आंसर होगा फैट वोमेन। चलिए इसके सारांश को थोड़ा जान लेते हैं। देखिए देखिए डॉक्टर एक निर्णय लिया था कि वह शादी करेगा एक ऐसी महिला डॉक्टर से शादी करेगा जिसके पास बहुत सारा पैसा हो और एक अच्छा डॉक्टरी अभ्यास हो, मोटी होनी चाहिए। देखिए वोमेन जो जिससे शादी करेगा वो मोटी होनी चाहिए एक उचित कारण के कारण। यदि डॉक्टर कोई मूर्खतापूर्ण गलती कर दे और भागने की आवश्यकता पड़ जाए तो वह डॉक्टर के पीछे भाग नहीं सकेगी, इसीलिए वह मोटी लड़की से शादी करना चाहता था डॉक्टर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फैट वोमेन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 को देखिए। Question number 3, What made the speaker remember God, यानी कि वक्ता को किस बात ने भगवान को याद दिलाया। इसका राइट आंसर होगा देखिए द फियर ऑफ डेथ, यानी मृत्यु का जो भय था। देखिए मृत्यु का जो भय था, देखिए एक मोटा सांप कुर्सी पर बलखाते हुए डॉक्टर के कंधे पर गिरा, जिसके कारण, जिसके कारण वह क्या हुआ, डर गया और भगवान को याद किया। यानी कि सांप डॉक्टर के कोहनी के ऊपर लिप-, लिपट गया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन 3 होगा the fear of death. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 गिवन है, What did narrator of the story The Snake and the Mirror, यानी कि, यानी कि कहानी सुनाने वाले सांप और दर्पण कहाँ रहते थे। देखिए क्वेश्चन गिवन है, What did narrator of the story, जो स्टोरी का जो नरेटर है The Snake and the Mirror के जो नरेटर है वो कहाँ रहते थे। देखिए स्मॉल ओपन हाउस या फिर स्मॉल रेंटेड हाउस या फिर स्मॉल गिफ्टेड हाउस या फिर स्मॉल पक्का हाउस। इसका राइट आंसर होगा small rented house. Small rented house option 2 होगा राइट आंसर, यानी कि छोटा सा किराए का कमरा था। डॉक्टर जहां पर रहता था एक छोटा सा किराए का कमरा था, ठीक है। घर में बिजली का प्रबंध भी नहीं था और खपरेल यानी टाइलों से बनी हुई दोहरी ढलान वाली छत थी। वहां चूहों का नियमित आगमन जारी रहता था, वहां चूहों का नियमित आगमन जारी रहता था। तो इसका राइट आंसर होगा small rented house. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 गिवन है, What made the noise in the doctor's room, यानी कि डॉक्टर के कमरे में किस बात का शोर हुआ। तो ऑप्शन गिवन है The owls या फिर the snacks या फिर the rates या फिर the pigeon. इसका राइट आंसर the rates होगा। देखिए the rates होगा क्योंकि डॉक्टर जिस घर पे रहता था यानी खपरेल टाइलों से बनी हुई दोहरी ढलान वाली छत थी जहां पर चूहों का नियमित आगमन जारी रहता था। तो इसका राइट आंसर the rates होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 6, who told the story the snake and the mirror. तो ये जो the snake and the mirror, mirror जो स्टोरी है, who told the story किसने कहा, तो इसका राइट आंसर डॉक्टर होगा। एक डॉक्टर का कहानी है। देखिए the snake and the mirror एक डॉक्टर जो कुंवारा था, एक सांप और एक आईने की कहानी है। तो इसमें जो मुख्य पात्र है वो डॉक्टर ही है, तो इसका राइट आंसर डॉक्टर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, next question number 7, the story the snake and the mirror is about किसके बारे में है। देखिए यहाँ जो the story the snake and the mirror में जो मुख्य पात्र है वो डॉक्टर ही है, तो इसका राइट आंसर अ डॉक्टर होगा, अ डॉक्टर होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 8 का देखिए, who has written the poem a legend of the Northland, यानी a legend of the Northland के जो पोएम है, जो कविता है, उसका लेखक कौन है। देखिए इसका जो ऑप्शन गिवन है तो इसका राइट आंसर होगा फोबी केरी होगा, ऑप्शन 1 होगा फोबी केरी, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, question number 9, Sant Peter turn the old lady into a, यानी कि इनटू आ, यानी कि जो संत पीटर है वो एक ओल्ड लेडी यानी वृद्ध औरत को, वृद्ध स्त्री को क्या क्या किसमें बदल दिया, किसमें बदल दिया। The Sant Peter turn the old lady into a dash दिया गया है, तो डैश में क्या भरा जाएगा, पैरट में, स्पेरो में, या वुड पेकर में, या फिर क्राउ में। इसका राइट आंसर वुड पेकर होगा, यानी कि, यानी कि काठ फोड़वा में, काठ फोड़वा में बदल दिया। जो संत पीटर किसको, एक ओल्ड लेडी को किसमें बदल दिया, वुड पेकर में, यानी कि काठ फोड़वा में। तो चलिए इसको, इसको जानते हैं। देखिए संत पीटर, संत पीटर जो, जो, जो पोएम है a legend of the Northland में जो संत पीटर था दुनिया भर में प्रचार करते हुए महिला के दरवाजे पर पहुंचे। देखिए संत पीटर क्या करते थे, संत पीटर उपदेश देने के लिए यहाँ वहाँ घूमते थे। किसके उपदेश, यीशु मसीहा का, यानी यीशु मसीहा का उपदेश देने के लिए यहाँ वहाँ घूमते थे। तो संत पीटर दुनिया भर में प्रचार करते हुए महिला के दरवाजे पर पहुंचे। वहां पूरे दिन यात्रा कर रहा था, यानी संत पीटर पूरे दिन यात्रा करके थक चुके थे और भूखे थे। जब संत पीटर ने महिला को केक बनाते हुए देखा तो संत पीटर ने उससे एक केक मांगा। ठीक है, फिर देखिए महिला ने क्या किया, महिला ने देखिए फिर क्या किया, देखिए उस बुढ़िया ने यानी कि वह महिला ने जो बहुत लालची थी, अपने केक के साथ भाग लेने की इच्छा नहीं रखती थी, क्योंकि उसे लगता था कि वे बहुत बड़ी है, इसलिए उसने उसके लिए एक छोटा सा केक बनाया, लेकिन वह भी उसे बहुत बड़ा लग रहा था। अंत में उसने एक बहुत छोटा और पतला केक बनाया, लेकिन उसने सेंट पीटर को वह केक भी नहीं दिया और उसने उसे दूर रख दिया, जिसके कारण संत पीटर ने क्रोधित होकर उसको क्या किया, ओल्ड लेडी से ओल्ड लेडी से कठफोड़वा में बदल दिया, यानी वुड पेकर में बदल दिया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, क्वेश्चन नंबर 10 गिवन है, what did Sant Peter use to do, यानी कि संत पीटर क्या करते थे। What did Sant Peter use to do, देखिए संत पीटर क्या करते थे ना, उपदेश देने के लिए यहाँ वहाँ घूमते थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, यानी spread the teaching of Christ, यानी कि यीशु मसीहा का, जो यीशु मसीहा है उनका उपदेश देने के लिए यहाँ वहाँ घूमते थे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन 3 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 का होगा, क्वेश्चन नंबर 11 गिवन है, what did Sant Peter ask the old lady for, यानी कि, यानी कि Sant Peter, what did Sant Peter ask the old lady for, क्या मांगा था ओल्ड लेडी से संत पीटर ने? केक मांगा था, तो ऑप्शन 4 होगा राइट आंसर, केक मांगा था, ठीक है। संत पीटर बहुत भूखे थे, संत पीटर बहुत भूखे थे और बेहोश भी हो चुके थे, ठीक है। तो इसका right answer cake. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 12 को देखिए, away away in the north land where the hours of the day are, यहाँ पर डैश है तो इस डैश पर क्या भरा जाएगा, ठीक है, यहाँ पर डैश है तो देखिए इसका मतलब है, इसका मतलब है बहुत दूर, बहुत दूर नॉर्थ लैंड देश में जहाँ दिन के घंटे बहुत कम होते हैं। देखिए away away in the north land where the hours of the day are, यानी जहाँ दिन के घंटे बहुत कम होते हैं, तो फ्यू होगा, इस डैश में क्या भरा जाएगा, फ्यू भरा जाएगा, ऑप्शन 2 भरा जाएगा, फ्यू भरा जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन 2 होगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 को देखिए, क्वेश्चन नंबर 13 गिवन है, Sant Peter travelled round the earth to, यानी कि संत पीटर, संत, संत पीटर उपदेश देने के लिए पूरे पृथ्वी की यात्रा की, ठीक है, किसके लिए ना, उपदेश देने के लिए, ऑप्शन 2 होगा प्रीच, उपदेश देने के लिए, उपदेश देने के लिए पूरे पृथ्वी की यात्रा की संत पीटर, तो ऑप्शन 2 होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, question number 14, question number 14, what made Sant Peter faint, faint मतलब क्या ना, बेहोश, यानी कि, यानी कि किस बात ने संत पीटर को बेहोश कर दिया, ठीक है, किस बात ने संत पीटर को बेहोश कर दिया, तो इसका राइट आंसर होगा फास्टिंग, यानी कि उपवास, उपवास के कारण संत पीटर बेहोश हो गए थे, ठीक है, तो इसका राइट आंसर फास्टिंग होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए, क्योंकि उपदेश देने के, उपदेश देने के लिए संत पीटर यहाँ वहां घूमते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 गिवन है, in the kingdom of fools has been written by, तो in the kingdom of fools को किसने लिखा, तो देखिए ऑप्शन गिवन है, इसका राइट आंसर होगा ए के रामानुजन, ऑप्शन 1 होगा ए के रामानुजन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 गिवन है, who is the real culprit, यानी कि जो अपराधी है, real, who is the real culprit according to king, According to king in the kingdom of fools, यानी कि राजा के अनुसार कौन रियल मतलब रियल अपराधी था, तो in the kingdom of fools में, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन 3 यानी the rich merchant, the rich merchant culprit था, तो ऑप्शन 3 होगा राइट आंसर। तो ये अंतिम क्वेश्चन था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.